सिर्फ सच चल मेरी लूना अब नहीं कराते किसी को वे हो गए मिस्टर अप्टू डे जीवन इनका रहान सुना शान से बोले चल मेरी लूना सपलता के सवारी लूना लूना करती पक्का वादा, खर्चा कम, मजबूती ज्यादा आप मेंसे कई लोगों को ये एड तो जरूर याद होगा सत्तर के दशक में भारत के बाजार में उतरने वाली लूना को लाखो लोगों ने अपनाया बेहद हलकी, ना गेर लगाने की जंजट, ना पेट्रोल खत्म होने का डर मतलब अगर रास्ते में पेट्रोल खत्म हो जाए तो पैडल मार कर ये आपको घर पहुंचा ही देगी यही वज़ा थी कि उस समय टीवी पर आने वाला चल मेरी लूना का विज्यापन हिट रहा आलम ये था कि गाम हो या शहर, अधिकारी हो या चपरासी आराम से इस सवारी का लुफ्त उठाते थे इसके दम बेहत किफायती थे, जिसके चलते ये घर घर में पसंद की जाने लगी लूना को इतना पसंद किया जाने लगा कि क्रिकेट का मैन ओफ दो मैच और कॉलेज में अवल आने वाला विद्यार्थी का इनाम या फिर किसी मूवी की शूटिंग हो हर किसी की पहली पसंद लूना बन गई ये 50 सीसी की मूपेड 1972 में भारतिय बजार में उतारी गई और करीब 28 साल तक इसका उतपादन हुआ करीब 5 मॉडल आने के बाद 90 के दशक तक हाई परफॉर्मेंस मोटर साइकल के डिमांड वढ़ने से इसकी बिक्री में काफी गिरावट देखी गई इसके बाद कमपनी ने 2000 के दशक की शुरुआत में इसका प्रोडक्शन बंद कर दिया वैसे आज भी कई लोगों के घर में इसके मॉडल मिल जाएंगे और कुछ लोग अब भी इस पर सवार होकर पुराने दौर को याद करते हैं अरुण पिरोडियां द्वारा बनाये गए दो पहिया वाहन का शरीद पतला था और शुरुआत में इसे देश के मद्यम वर्ग पुरुषो और महिलाओ दोनों को लक्षित किया गया था लूना को उन लोगों की अपिक्षाओं को पूरा करना था जो भारत की दुरगटना प्रावन सडकों पर सवार थे और केवल 50 किलो वजन वाले हलके वाहन के लिए ये एक बड़ी चुनोती थी जो खराब गुणवत्ता वाली भारती सडकों का सामना कर सके इसे धूल भरे वातावरन, मिलावटी पेट्रोल और ओवरलोडिंग जैसे तत्वों का भी सामना करना पड़ा अगली कड़ी में बात करते हैं काइनेटिक हॉन्डा की जिसकी कहानी लगभग लूना के जैसे ही शुरू और खत्म हुई 90 के दशक में स्कूटरों का सडकों पर बोलबाला था ऐसे में 98 CC इंजन, एक सिलेंडर और बिना गेर के साथ इसकी लॉंचिंग की गई भारत की कंपणी काइनेटिक और जापान की हॉन्डा द्वारा बनाया गया ही स्कूटर का प्रारूप बहुत ही कम वक्त में लोग प्रियता के आस्मान को चूने लगा काइनेटिक हॉन्डा खास तोर से युवा वर्ग को ध्यान में रखकर बाजार में लाई गई थी लेकिन युवाओं के साथ साथ बुजुर्ग और महिलाओं ने भी इसे खूब पसंद किया इसमें खास बात थी कि इसे चलाने के लिए गेर के स्थमाल नहीं करना पड़ता था और बेहत कम वज़न के साथ 70 किलोमीटर तक की स्फीट पर ये सड़कों पर सरपट भागती थी उस दशक में बिना गेर और हाई पावर इंजिन वाली इस स्कूटर ने वीकल मार्किट में एक रिवॉलिशन सा ले आया इसकी बड़ी और आरामदाएक सीट, लंबी किक, रेर व्यू मिरर, इंटीक्रेटिड इंडिकेटर्स भी इसके आकर्षन का केंदर बने सन 2008 में लूना के साथ इसके भी शेर महिंद्रा को बेच दिये गए पर महिंद्रा ज्यादा दिनों तक अच्छा व्यापार नहीं कर पाई और उससे अपना दो पहिया वाहन का व्यापार बंद करना पड़ा वक्त बीटता गया और बाजार में टूवीलर के एक से एक ब्रांड लगातार आते रहे 2009 में होंडा के एक्टिवा, टीवियस और इसके बाद इनके अन्य अपग्रेट वर्ज़न आते गए आज शोरूम में आपकी पसंद की टूवीलर लेने के लिए कई आप्शन मौजूद है यही बजा है कि लूना हो या काइनेटिक होंडा ये बाजार से पूरी तरह समाप्त हो गई और आज इनकी सुनहरी यादे ही काया है